हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल modest maths में। फ्रेंड्स, मैं विनीत पोद्दार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल modest maths में। दोस्तों, आज ये ghataank tatha Karni का पार्ट नंबर फोर है, जिसमें हम लोग सीखेंगे वर्गमूल निकालने का शॉर्ट ट्रिक। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हम लोग आज के इस वीडियो को। और इससे पहले अगर आप लोगों ने इसके पहले का वीडियो को नहीं देखा है, इससे पहले जो तीन वीडियो आया दोस्तों, तो उसका लिंक जो है इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां जा करके तीनों वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हम लोग आज के इस वीडियो को। क्वेश्चन हम लोग के पास चौदह प्लस अंडर रूट एक सौ अस्सी का वर्गमूल क्या है, ठीक है ना, क्वेश्चन है ये। तो क्वेश्चन को पहले देखिए क्या पूछ रहा है, लिख लेते हैं ऐसा। देखिए चौदह प्लस अंडर रूट एक सौ अस्सी वर्गमूल पूछ रहा था, इसके ऊपर एक करनी लग जाएगा ऐसा, है ना, ये वर्गमूल हो गया, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए यहाँ तक दोस्तों। अब इसका शॉर्ट ट्रिक क्या है वो समझ लीजिए। जो यहाँ पे 180 नंबर दिख रहा है ना, इसको आपको चार से डिवाइड कर देना है। कितने से? चार से। तो 180 को चार से डिवाइड करेंगे ना दोस्तों, तो चार चौके सोलह और चार पच्चीस बीस, पैंतालीस आएगा। इस पैंतालीस को यहाँ पे लिख लेना है ऐसा, पैंतालीस को इस टाइप से तोड़ देना है आपको कि दोनों को इंटू करने से पैंतालीस मिल जाए और दोनों को प्लस करने से ये फोर्टीन जो यहाँ पे दिया हुआ है ये मिल जाए। ठीक है, तो क्या क्या होगा, नौ और पाँच, नौ और पाँच। ठीक है, अब क्या करना, दोनों में हम लोग को रूट लगा देना है, ऐसा करनी लगा देना है, और बीच में यहाँ पे प्लस है तो प्लस और माइनस है तो माइनस। तो रूट नौ प्लस रूट पाँच, क्योंकि नौ जो है किसी का स्क्वायर है तो इससे हम लोग बाहर निकल सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। तो इसको कैसे लिखना होगा, तीन प्लस रूट पाँच, यही हो गया हम लोगों का फाइनल आंसर। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, कहीं कोई दिक्कत या परेशानी नहीं हुई होगी। ये देखिए आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन है दोस्तों, आप इसका प्रैक्टिस करें और आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें, ठीक है ना। अगर आंसर लिखने में प्रॉब्लम हो तो आप सिर्फ ऑप्शन दे करके भी लिख सकते हैं। देखिए रूट दिया हुआ, अगर रूट लिखने में प्रॉब्लम होगा तो आप आंसर बॉक्स में जो है कमेंट बॉक्स में ऐसा ऑप्शन लिख करके आपका जो भी ऑप्शन आता है ए बी सी या डी उसे लिख सकते हैं आप, ठीक है ना। ये देखिए बारह माइनस अंडर रूट एक सौ चालीस, तो पहले से किस प्रकार से लिखना है हम लोगों को, बारह माइनस अंडर रूट एक सौ चालीस, इसके ऊपर एक करनी लग जाएगा ऐसा घात, सॉरी करनी, वर्गमूल हो जाएगा। तो क्या करना है, सबसे पहला काम 140 को याद रखना है हमेशा चार से डिवाइड, ठीक है, कितना से डिवाइड, चार से। तो चार तिया बारह, दो और चार पचे बीस, पैंतीस। अब इस पैंतीस को क्या करना है हम लोगों को, तोड़ देना है इस दो नंबर में ऐसे कि जोड़ने से बारह और इंटू करने से पैंतीस मिल जाए। क्या क्या होगा, सात और पाँच, यहाँ भी रूट और यहाँ भी रूट चढ़ा देंगे हम लोग ऐसा। क्या है साइन बीच में माइनस का है ना, तो बीच में माइनस लगा देना है हम लोगों को, ठीक है। यहाँ देखिए root seven minus root five, अब तो किसी से बाहर हम लोग आ नहीं सकते हैं, तो फाइनल हम लोग का यही आंसर हो जाएगा, root seven minus root five. देखिए किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। देखिए इसका एक और टाइप होता है जो इम्पोर्टेंट टाइप है, थोड़ा सा उसमें अलग होता है, उसे भी हम लोग देखेंगे। ये आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन आ गया। अब देखिए ये इसका अलग टाइप का क्वेश्चन है, इसी का है, टाइप अलग आ गया हम लोगों के पास। अब देखिए क्या दे दिया, नौ प्लस सात माइनस अंडर रूट दो सौ बावन का वर्गमूल बताइए आप। तो हम लोग को क्या दे दिया है, यहाँ पे नंबर को अलग करके दे दिया, नौ प्लस सात और माइनस अंडर रूट दो सौ बावन। पूछ वर्गमूल ही रहा है तो इसके ऊपर भी एक करनी लग जाएगा ऐसा, तो क्वेश्चन जो पूछ रहा है वो बन गया। काम पहला वही करना है दोस्तों, दो सौ बावन को चार से डिवाइड, तो चार से जब डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा हम लोग को, देखिए चार छक चौबीस और चार तिया बारह, तिरसठ, ठीक है ना। तो तिरसठ को ऐसा रूप में तोड़ देना है, तो देखिए क्या टूटेगा, ध्यान दीजिएगा लास्ट में समझिएगा आप, मैं बता दूंगा इसका एक और ट्रिक, नौ और सात, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेना है आपको, यहाँ पे यहाँ पे साइन यहाँ पे देखना है, ठीक है ना, इसका इसका साइन यहाँ देखना है दोस्तों हम लोग को, ओके। माइनस है तो बीच में माइनस होगा, किस प्रकार से, रूट नाइन और रूट सेवन, यहाँ पे सॉरी माइनस हो जाएगा, माइनस था ना, माइनस रूट सेवन, नौ से बाहर आ सकते हैं तो हो जाएगा देखिए तीन माइनस रूट सेवन, तो ये हो गया हम लोगों का आंसर तीन minus root seven, option number C. तो जब इस टाइप का क्वेश्चन दिया है ना, तो एक्चुअल में देखिए ध्यान से हम लोग के लिए क्वेश्चन को और आसान कर दिया है ना, ये पहला नंबर दे दिया और ये दूसरा नंबर दे दिया, बस नॉर्मली ये जो है सेम फॉर्मेट में बैठेगा कि नौ जो है पहला नंबर है इसके ऊपर रूट लगा देना है और दूसरा में सेवन जो है सेकंड नंबर जो भी रहेगा यहाँ पे उसके ऊपर रूट लगा देना है। और यहाँ का साइन देखना है, यहाँ का ध्यान दीजिएगा, यहाँ का अगर माइनस है तो बीच में माइनस देना है और अगर प्लस है तो प्लस। इसका साइन नहीं देखना है आपको कभी भी, यहाँ का साइन नहीं देखना है क्योंकि यहाँ तो हमेशा प्लस ही होगा। साइन देखना है इस जगह का, ठीक है ना, यहाँ पे। क्लियर। तो हम लोग का आंसर जो है क्या हो जाएगा, थ्री माइनस रूट सेवन। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये कॉन्सेप्ट भी आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आया होगा, क्लियर हो गया होगा। ये देखिए एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, आपके प्रैक्टिस के लिए, जल्दी से इसका प्रैक्टिस करें दोस्तों और साथ ही साथ आंसर का कमेंट में अपना जो भी आंसर आता है उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोगों को ये जानकारी पसंद आया, समझ में आया क्वेश्चन कुछ आपको उपयोगी लगा हो तो आप इस वीडियो को एक लाइक करें और हो सके तो अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करें इस वीडियो को। और हाँ, अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, हमारे चैनल में आए हुए हैं, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें प्रतिदिन इसी प्रकार के नए नए वीडियो पाने के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।